अधिकतर महिलाएं चूडियां या कंगन अवश्य पहनती हैं चूडियां और कंगन शादी शुदा महिलाओं के लिए खासा महत्व रखता है कई प्रांतों में तो इतना महत्व है कि सोना नहीं तो कांच की चूडियां पहनना जरूरी है बंगाल में शंका पोला तो पंजाब में चूड़े अलग-अलग प्रांतों में अलग-अलग चलन है कहा जाता है कि नई नवेली दुलहन की कलाई चूडियों से भरी होती है चूडियों के पहनने के पीछे सुहाग के निशानी के अलावा कई अन्यमहतपून कारण भी है चूडियां हमारे पूरवजों का खोजा गया विश्कार है जिसे घर में हर वक्त मधु ध्वनी बचती रहे जिसे सुनकर इस्तरियां और पूरा परिवार चूडियों के खनकने से उत्पन सकरात्मत ध्वनी से लभाम दित रहे महिलाएं पूर्शों से अधिक मानसिक और शारीरिक तोर पर काम करती है इसी कारण वे बिमार भी अधिक होती है इसी लिए उनकी प्रतिरोधिक शम्ता को बढ़ाने और एक आगरता को बनाए रखने के लिए चूडियों को उप्योग महिलाओं के लिए ही किया गया आई जानते हैं कि विग्यानिक्ता के अधार पर चूडियों का क्या लाग है मनुष्य की शरीर में कलाईयां बागी सभी अंगों से ज़्यादा उप्योग में आती है किसी भी विमारी में हम कलाई की नफस देखते हैं चूडियों जो महिलाओं की कलाई में पहनी जाती है कलाईयां और चूडियों के बीच होने वाले घर्शन से महिलाओं के शरीर में रक्त का संचार बढ़ता है महिलाओं के अधिक काम करने की वज़े से उनके शरीर से जो उर्जा बाहर निकलती है और व्यर्थ हो जाती है जिससे महिलाओं को जल्दी ही थकान महसूस होती है वो ओरजा चुडियों की गोलाकार होने के कारण शरील से बहर नहीं किल पाती और महिलाओं की ओरजा व्यर्थ नहीं मिलती जिससे उन्हें जल्दी ठकान भी नहीं महसूस होती चिकित्सा के अधार पर चोड़ियों का महत्तुर चोड़ियों के हिलने और बजने से जो मधुल ध्वनी निकलती है उस संगीत से मनुश्य को शारीरिक और मानसिक तोर पर बहुत लाब मिलता है चिकित्सक मानते हैं कि संगीत में और शतिय गुण है इससे दिल, उच्रक्त, चाप, अवसाद जैसे रोगों का भी इलाज कर सकते हैं मधुल ध्वनी सुनने से बहतर मूर तनाब में कमी और समाजिक वा अध्यात्मिक लाब में हसूस किये गए मधुल ध्वनी तनाब को कम करके प्रतिरोधक प्रणाली पर सकारात्मिक प्रभाव डालती है अगला है मानेता के अधार पर चूडियों के संबंध में मानेता ये है कि जो विवाहित महिलाएं चूडियां पहनती हैं उनके पती की उम्र लंबी होती है आम तोर पर ये बात सभी लोग जानते हैं इसी वज़़से चूडियां विवाहित इस्त्री के लिए अनिवारे की गई है किसी भी इस्त्री का श्रिंगार चूडियों के बिना पूरण नहीं हो सकता चूडियां इस्त्रियों के 16 श्रिंगारों में से एक है चूडियां इस्त्रियों के लिए सुभागे का प्रतित है इन सभी अधारों के अलावा कई ऐसे अधार हैं जो हमें बताते हैं कि इस्त्रियों के लिए चूडियां किते महत्त पूरण है जैसे कि आयरवेदिक के अनुसार चूडियां महिलाओं के लिए स्वास्तिक दृष्टी से बहुत लाब दाइक है चूडियों के निर्मान में विविन प्रकार की धातूं का उप्योग होता है अगर ये लगातार शरीर को सपर्श करें तो उसका सूप्रभाव शरीर को प्राप्थ होता है और विविन रोगों से रक्षा होती है जियोतिश के अनुसार विशेश प्रकार के रंग, धातू, आधी होने से विविन ग्रहों का दोश उससे दूर हो जाता है इन सभी बातों का ज्यान हमारे पूरवजों को पहले से ही था इसलिए उन्होंने इस तरियों को चूड़ियां पहनवा कर उन्हीं हमेशा स्वस्त रखने का उपायक हो जा तो दोस्तों कैसा लगा हमारा आज का वीडियो, कमेंट बोक्स में जरूर लिखें और इसी तरह की और अतिक जानकारियों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अबडेट के लिए बैल आइकन जरूर प्रेस करें